हेलो दोस्तों, हमारे चैनल सैमसंग न्यू प्रोडक्ट में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम देखने जा रहे हैं सैमसंग की न्यू वॉशिंग मशीन जो एट के जी के कैपेसिटी में आती है। इसकी प्राइस की बात करें तो यह करीब पच्चीस हज़ार के लगभग आपको मिलती है। यह एक एक्टिव वॉश मॉडल है और यह ऑनलाइन और शॉप दोनों पर ही अवेलेबल है। आप यहाँ इसकी डिटेल्स देख सकते हो। यह फाइव रेटिंग में आती है। दो सौ तीस वाट और फाइव स्टार ये कॉम्बिनेशन कहता है कि ये मशीन चलते वक्त आपकी बिजली की खपत कम से कम करेगा। नीचे डिस्प्ले के ऊपर आप इसका मॉडल नंबर भी देख सकते हो। यह मॉडल ऑनलाइन और शॉप दोनों पर ही अवेलेबल है। एट के जी का मतलब होता है यह सूटेबल है five to seven family members के लिए। मशीन के बैक साइड में आपको एक इनलेट वॉल मिलेगा जो पानी लेने का काम करता है और ये स्काई ब्लू कलर में दिया हुआ रहता है। ये कोल्ड वाटर के लिए। यहाँ साइड में आपको हॉट वाटर के लिए एक ऑप्शन दिया जाता है। कंपनी के सर्विस सेंटर से आप यहाँ पर हॉट वाटर के लिए कनेक्शन करवा सकते हो। आपको इस मॉडल में कंट्रोल पैनल पीछे के साइड मिलेगा। वो इसलिए होता है कि मशीन में से कपड़े निकालते समय पैनल ख़राब ना हो। यहाँ सामने आप कंपनी के कुछ खास फीचर्स देख सकते हो। यहाँ पर आपको एक लॉक मिलेगा जो एक्टिव वॉश टब यूज़ करने के लिए दिया होता है। यह है हमारा एक्टिव वॉश ऑप्शन, जहां आप शर्ट के कॉलर को रब कर सकते हो। यहां से इस टब में पानी आता है और पानी लेने के लिए साइड में एक बटन दिया हुआ है। पानी लेने के लिए आप इस बटन को प्रेस कर सकते हो। बटन प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर कपड़ों के दाग धब्बों को रब कर सकते हो। यहाँ से पानी शुरू रहता है। यहाँ पर आप उसका मॉडल नंबर भी देख सकते हो। नीचे टोल फ्री नंबर भी दिया हुआ रहता है। यहाँ से आप मेन डोर ओपन कर सकते हो। चलिए देखते हैं मशीन के साथ कंपनी क्या क्या एक्सेसरीज देती है। सबसे पहले ये थर्माकोल आप साइड में निकाल लीजिए। यह एक रैट मैट है जो नीचे की साइड में लग, लगेगा, जहाँ पानी मोटर के ऊपर ना उड़े, इसीलिए कंपनी इसे देती है। यह आपको सर्विस सेंटर वाले लगा कर देते हैं जब वह डेमो इंस्टॉलेशन के लिए आते हैं। यह एक इनलेट पाइप है जो पानी लेने के लिए हमें नल पर लगाना होता है। ये भी आपको डेमो इंस्टॉलेशन के वक्त लगा कर दिया जाएगा। ये आउटलेट पाइप है, मतलब कपड़े धोने के बाद में जो गंदा पानी बाहर निकलता है ये उसके लिए लगाया जाता है। साथ में एक मैनुअल बुक दिया हुआ है। ये जो मेटल क्लिप आप देख रहे हो ये आउटलेट पाइप के लिए होती है और एक स्क्रू दिया हुआ है जो रैट मैट के लिए लगता है। ये मैनुअल बुक आप पढ़कर मशीन के बारे में जानकारी ले सकते हैं।
ये डायमंड ड्रम है जो एस एस में आता है, मतलब स्टेनलेस स्टील में आता है। और यहाँ पर आपको दो रोलर मिलेंगे जो वोबल टेक्नोलॉजी के लिए दिए हुए रहते हैं। ये काम करते हैं कपड़ों को ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर करने के लिए मदद करते हैं, ताकि कपड़ों में अच्छा रिजल्ट मिल सके। यहाँ पर एक फ़िल्टर दिया हुआ रहता है जो आपको हर हफ्ते में दो से तीन बार साफ़ करना होता है। कपड़े धोने के बाद में जो गंदगी निकलती है या कपड़ों की मैल होता है वो यहाँ अटक जाता है, इसलिए आपको यह हर हफ्ते में दो से तीन बार साफ़ करना होता है। यहाँ पर एक डिटर्जेंट बॉक्स दिया है जो मैजिक डिस्पेंसर के साथ आता है। ये ब्लू कलर के जो आप देख रहे हैं ये मैजिक डिस्पेंसर होते हैं जो पाउडर को पानी में अच्छे से घोलने के लिए मदद करते हैं। इस ड्रम के साथ में आपको एक तीन होल वाला बॉक्स मिलेगा। ये बॉक्स सॉफ्टनर के लिए होता है। कोई कंफर्ट वगैरह या इजी वगैरह आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। कपड़ों में खुशबू आने के लिए या फिर कपड़ों की शाइनिंग बढ़ाने के लिए ये सॉफ्टनर के बॉक्स दिया हुआ रहता है। डोर के लेफ्ट साइड में आपको ये एक्टिव वॉश टब के लिए एक लॉक दिखेगा। यहाँ से आप हल्के तरह से प्रेस कीजिए तो ये एक्टिव वॉश टब ओपन हो जाएगा, जिसे हम कॉलर रब करने के लिए यूज करते हैं। चलिए इसकी कुछ सेटिंग देख लेते हैं कंट्रोल पैनल की। यहाँ पर आपको नॉर्मल दिखेगा। नॉर्मल मतलब रेगुलर मिक्स कपड़े, सुपर क्लीन मतलब ज़्यादा मले हुए कपड़े, क्विक वॉश मतलब जल्दी धोना, डेलिकेट्स मतलब सॉफ्ट कपड़े। एक्वाफ्रिजो में आपको सिर्फ धोना और खंगालना होगा, इसमें ड्राई नहीं होते कपड़े। Jeans, bedsheet, only rinse spin और एको टब क्लीनिंग। यहाँ से आपको कोई भी फंक्शन अगर सेट करना हो तो ये वाले साइकिल वाले बटन से आप सेट कर सकते हो, मतलब प्रोग्राम ये ये साइकिल वाले बटन से सेट कर सकते हो। सबसे पहले आपको ऑन करना है, फिर साइकिल सेट करना है और फिर स्टार्ट करने देना है। यहाँ पर एक चाइल्ड लॉक के लिए ऑप्शन दिया हुआ रहता है। वॉश और रिंस ये दोनों बटन आप एक साथ प्रेस करके रखोगे पाँच सेकंड तो ये चाइल्ड लॉक ऑन हो जाएगा, मतलब ये जो पैनल है ये लॉक हो जाएगा, ना कि डोर लॉक होता है। यहाँ पर आपको एक टब क्लीनिंग के लिए भी सेंसर दिया है। ये डिले एंड ऑप्शन है, मतलब टाइम लगा के आप मशीन चालू कर सकते हो। ये ड्रेन है, मतलब मैनुअली आपको ड्रेन करना है वाटर। ये वाटर लेवल है जो मैनुअल सेट कर सकते हो। ये वॉश टाइम आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। ये रिंस टाइम और यह स्पिन टाइम यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हो। और स्पिन टाइम आपको डायरेक्टली पंद्रह मिनट या तीस मिनट बढ़ाना तो ये मानसून का बटन दबाकर आप यहाँ से पंद्रह या तीस मिनट सेट कर सकते हो। और ये एक्स्ट्रा इंटेंसिव वॉश ऑप्शन है। इस मॉडल की तीन खास बातें जो कि यहाँ पर दिया हुआ रहता है, digital inverter model, active wash model और वर्ल्ड टेक्नोलॉजी। ये इस मॉडल को खास बनाती है। यह एक इन्वर्टर मॉडल है, मतलब इसके मोटर में कोई बेल्ट नहीं लगा हुआ रहता है। Thank you guys, thanks for watching. यह वीडियो मैंने न्यू मशीन खरीदने वालों के लिए बनाया था। अगर आपने मशीन ऑलरेडी ख़रीद लिया है तो इसे कैसे चलाएं वह देखने के लिए आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और वहां पर मैंने इस मॉडल के साथ कई मॉडल के डेमो वीडियो डाले हुए हैं, जैसे कि इस मशीन को किस तरह से चलाया जाए और एक एक सेटिंग को मैंने सरल तरीके से समझाया हुआ है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए।